Hello everyone, welcome to studygram channel. Friends, आज हम हिंदी व्याकरण में क्रिया विषय पर बात करेंगे और जानेंगे कि क्रिया क्या है। तो क्रिया का मतलब होता है कि बैठना, खाना, खेलना, कूदना, नाचना, गाना, ये सब भी जितने भी इत्यादि जो शब्द देख रहे हैं ये सभी क्या है, क्रिया है। तो क्रिया का मतलब होता है काम करने से। तो बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे कि क्रिया क्या है, उसकी परिभाषा को देखेंगे, उसके भेद को जानेंगे और वह उसके जो उदाहरण को भी स्पष्ट रूप से समझेंगे। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्रिया, तो क्रिया का शाब्दिक अर्थ अभी बताया कि क्रिया का जो शाब्दिक अर्थ होता है काम करने से। तो देखते हैं कि जिस शब्द अथवा शब्द समूह से किसी कार्य के होने या किए जाने का बोध होता है या कार्य को किया जाए या फिर हो, होता है तो उस चीज़ के बोध होने से तो क्या होगा, वह क्रिया कहलाता है। अब आगे बात करते हैं कि अब इसकी जो परिभाषा को अभी हमने देखा, अब आगे बात करते हैं कि क्रिया क्या है, एक विकारी शब्द होता है। विकारी शब्द का मतलब होता है कि जिस पर लिंग, वचन, कारक इन सभी बातों पर प्रभाव पड़ता है वह विकारी होता है। तो क्रिया भी क्या है, एक विकारी शब्द होता है। यानी कि कह सकते हैं कि क्रिया के बिना जो कोई भी वाक्य वो पूरा नहीं होता। यानी वाक्य का जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होता है वह क्रिया होता है और क्रिया ही डिसाइड करता है वाक्य किस प्रकार का, किस प्रकार का है। तो किसी वाक्य में कर्ता का, कर्म का या कह सकते हैं काल, इन सब की जो जानकारी हमें किससे मिलती है, तो क्रिया के ही माध्यम से हमें मिलती है। तो वाक्य में क्रिया का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। तो आइए देखते हैं। तो अब देखेंगे क्रिया का शाब्दिक अर्थ अभी हमने बताया कि किसी कार्य का होना या किया जाना क्रिया होता है। अब क्रिया का हम मूल रूप देखते हैं कि क्रिया का मूल रूप क्या है। तो क्रिया का जो मूल रूप होता है वह धातु होता है। और धातु का प्रयोग कहाँ होता है, तो जो धातु का प्रयोग होता है वह संस्कृत भाषा में किया जाता है। क्रिया का जो प्रयोग होता है वो तो हिंदी में होता है, लेकिन जो धातु का प्रयोग करते हैं वह संस्कृत में जो होता है क्रिया को उसको धातु कहते हैं। संस्कृत में जो क्रिया होता है उसको हम धातु कहते हैं और ये संस्कृत भाषा में होता है। यानी कि धातु मतलब क्या होता है, क्रिया का वह अंश है जो प्रायः क्रिया के सभी प्रारूपों में पाया जाता है धातु। आगे देखते हैं कि जो धातु का जो मूल शब्द अक्षर क्रिया के निर्माण से ही बनता है, निर्माण होता है या फिर बनता है, उसे ही क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। यानी उसका मूल शब्द क्या है, उसका अक्षर देखते हैं तो उन्हीं सब के निर्माण से ही उसका मतलब उसी से क्या बनता है, धातु बनता है। तो संस्कृत में क्रिया रूप को ही धातु कहते हैं। इस, इस चीज़ को जान लिया। अब आगे देखते हैं कि जो धातु के भेद होते हैं, यानी क्रिया का जो मूल रूप धातु है, अब धातु के भेद भी देखेंगे तो जो धातु के भेद है यानी प्रकार है वो कौन कौन से हैं, तो इसको जानते हैं। तो इसके दो, दो प्रकार हैं, इसके दो भेद है कौन कौन से, तो एक मूल धातु है, एक यौगिक धातु है। मूल धातु को जानते हैं कि मूल धातु क्या है, तो मूल धातु जो होता है यानी धातु का जो मूल रूप से होता है वह स्वतंत्र होता है और इस पर यह जो होता है किसी पर आश्रित यानी किसी पर निर्भर नहीं होता। जो मूल धातु होता है वह बिल्कुल स्वतंत्र और किसी पर निर्भर नहीं होता है। जैसे कि उदाहरण में देख सकते हैं खा, पढ़, लिख, देख, पी, ये सब जो जितने भी छोटे शब्द होते हैं ये सभी स्वतंत्र होते हैं और ये किसी पर भी आश्रित नहीं होते। यही क्या होता है, मूल धातु होता है। अब यौगिक धातु देखते हैं तो यौगिक धातु जो होता है यह प्रत्यय के योग से बनता है। प्रत्यय मतलब जो शब्द के अंत में लगता है उसको प्रत्यय कहते हैं। जैसे खा, पढ़, खा और पढ़ क्या एक धातु है, लेकिन इसके शब्द के अंत में यानी खा के अंत में कोई प्रत्यय जोड़ दे, जैसे खा के अंत में या जोड़ दे तो खाया बन जाएगा, तो या क्या हो गया, यही प्रत्यय हो गया। पढ़ धातु है, उसके अंत में आ लगा देते हैं तो यही क्या हो जाएगा, आ जो लगा देते यही क्या हो गया, प्रत्यय। तो पढ़ा, पढ़ा क्या हो गया, तो एक यौगिक धातु बन गया। तो खाया, पढ़ा ये सब यौगिक धातु है। और खा, पढ़, लिख, देख ये सभी जो होते हैं स्वतंत्र होते हैं, तो इसलिए ये मूल धातु होता है। अब क्रिया के भेद देखते हैं। अभी हमने धातु के भेद देखा, अब क्रिया के भेद यानी प्रकार को देखते हैं। तो क्रिया का जो भेद है यानी प्रकार है उसके तीन भाग होते हैं। क्रिया के जो भेद है उसके कितने भाग होते हैं, तो तीन होते हैं। कौन कौन से? तो एक कर्म के आधार पर होता है क्रिया, एक रचना के आधार पर होता है क्रिया, एक अर्थ की पूर्णता के आधार पर होता है। अर्थ की पूर्णता के आधार पर, रचना के आधार पर और कर्म के आधार पर। अब बिल्कुल बिल्कुल जो है बारी बारी से देखते हैं कि जो कर्म के आधार पर है वो क्रिया के भेद देखते हैं। तो एक कर्मक अकर्मक होता है, दूसरा सकर्मक। अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया किसके आधार पर? तो कर्म के आधार पर। रचना के आधार पर क्या है क्रिया के भेद? तो एक रूढ़ यानी जिसको मूल क्रिया भी कहते हैं, और दूसरा जो है यौगिक क्रिया। अर्थ की पूर्णता के आधार पर देखते हैं तो ये भी दो प्रकार के होते हैं। कर्म के आधार पर भी दो होते हैं, रचना के आधार पर भी दो होते हैं, अर्थ की पूर्णता के आधार पर भी दो होते हैं। कौन कौन से? तो पूर्ण क्रिया होता है एक, अपूर्ण क्रिया होता है। तो इस तरह से ये अर्थ पूर्णता के आधार पर। आगे देखते हैं कि रचना दृष्टि के आधार पर क्रिया के भेद को देखेंगे। तो रचना दृष्टि के आधार पर जो क्रिया के भेद हैं उसको देखते हैं तो कौन से हैं? तो रूढ़ यानी मूल क्रिया और दूसरा जो है यौगिक क्रिया। रूढ़ और मूल क्रिया, दूसरा क्या है? यौगिक क्रिया। रूढ़ और मूल क्रिया क्या होता है? तो जो धातु से बनती है उसको रूढ़ या मूल क्रिया कहते हैं। रूढ़ मूल क्रिया क्या होती है? जो बिल्कुल धातु से बनती है उसको रूढ़ या मूल क्रिया कहते हैं। जैसे जो मूल धातु में प्रत्यय लगाकर बनते हैं वही रूढ़ और मूल क्रिया होती है। यानी जो मूल धातु में प्रत्यय लगाकर शब्द के अंत में प्रत्यय लग जाते हैं वही रूढ़ या मूल क्रिया। जैसे खा धातु है या जोड़ दिए तो खाया हो गया, तो इस तरह से क्या हो गया, रूढ़ या मूल क्रिया। यौगिक क्रिया जो धातुओं में एक से अधिक एक से अधिक प्रत्यय लगाकर बनते हैं वो यौगिक क्रिया होते हैं। जैसे खाना है, खाना शब्द है, अगर खाना में इसका जो हम यौगिक क्रिया बनाने लगे तो क्या हो जाएगा, खाना का खिलाना, इसमें एक से अधिक क्या लग रहा है, प्रत्यय लग रहे हैं। अब पीना, पीना क्या है, क्रिया है, क्रिया है, पीना क्रिया शब्द है, तो अब पीना का हम यौगिक क्रिया बनाएंगे तो क्या बनेगा, पिलाना, इसमें भी एक से अधिक प्रत्यय लगे। देख क्या है, देख भी एक क्रिया धातु है ना, क्रिया है तो क्रिया शब्द है, तो अब देख का हम यौगिक क्रिया बनाएंगे तो क्या बनेगा, दिखाना, इसमें भी एक से अधिक क्या लग रहे हैं, तो प्रत्यय लग रहे हैं। तो एक से अधिक प्रत्यय जब लगते हैं तो यौगिक क्रिया बनती है, और जो मूल धातु से बनते हैं, जो केवल धातु से बनते हैं वो रूढ़ या मूल क्रिया होती है। अब चलिए आगे देखते हैं। अब आगे देखेंगे कर्म के आधार पे, अब देखेंगे क्रिया के भेद। कर्म के आधार पे अभी बताया दो होते हैं, सकर्मक और दूसरा है अकर्मक। सकर्मक क्या होता है, कर्म सहित। सकर्मक मतलब कि कर्म सहित, यानी कि क्रिया का फल जब कर्म पर पड़ता है तो वही सकर्मक क्रिया होती है, यानी कि यह कर्म सहित होता है और क्रिया का फल किस पर पड़े तो कर्म पर, कर्ता पे नहीं, कर्म पर पड़े तो वह सकर्मक क्रिया होती है। यानी इसको समझते हैं कि जहाँ पर, जहाँ पर क्या हो, जहाँ पर क्या, किसे, किसको इत्यादि शब्द जो है इसके प्रश्नों का उत्तर अगर मिल जाता है तो वह सकर्मक क्रिया होगी। तो कौन कौन से? तो क्या मिले, किसे मिले, किसको, ये तीन शब्दों का आंसर जब मिल जाता है, उत्तर मिल जाता है, तो वहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी। और इस पर क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ेगा, फल किस पर पड़ेगा, तो कर्म पर पड़ना चाहिए। जैसे उदाहरण है कि मोहन पुस्तक पढ़ता है, तो इस पर कर्म पर प्रभाव पड़ रहा है, तो इसमें कर्म क्या है, तो इसमें पुस्तक क्या है, कर्म है, तो इस पर प्रभाव पुस्तक पर पड़ रहा है कि मोहन क्या पढ़ रहा है, पुस्तक पढ़ रहा है, किसको पढ़ रहा है, पुस्तक को पढ़ रहा है, किसे पढ़ रहा है, पुस्तक, यानी आंसर वही मिल रहा है, आंसर एक ही चीज़ मिल रहा है, पुस्तक ही मिल रहा है। लेकिन इस तरह के इसके तीन प्रश्न बन रहे हैं कि नहीं, क्या, किसे, किसको, इन तीनों शब्द का जब आंसर मिलने लगे तो वो क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया। अब देखते हैं कि जो सकर्मक क्रिया है इसके भी दो भेद होते हैं, कौन कौन से, एक अकर्मक होता है, दूसरा द्विकर्मक। एक अकर्मक मतलब जहाँ पर एक क्रिया ही संपन्न होती है वो अकर्मक होता है, और द्विकर्मक जहाँ दो क्रियाएं एक साथ संपन्न होने, एक साथ दिखाई देने लगे तो द्विकर्मक। उदाहरण में देखते हैं कि जैसे राम ने साइकिल चलाई, इसमें केवल एक कर्म दिखाया जा रहा है कि राम क्या करा, केवल साइकिल चलाए, तो राम का जो कर्म है केवल साइकिल पर, तो वो क्या हो गया, एक कर्मक क्रिया, यानी एक कर्म हो रहा है जहाँ पे एक ही क्रिया बस संपन्न होती दिखाई देती वो एक कर्मक। द्विकर्मक जहाँ क्रिया एक साथ, जब एक साथ हो, जैसे राम ने श्याम को पुस्तक दी, अब इसमें राम भी है श्याम भी है, तो राम क्या कर रहा है, श्याम को पुस्तक देते, इसमें दो क्रियाएं एक साथ चल रही हैं, तो ये क्या हो जाएगा, द्विकर्मक। अब आगे देखते हैं अकर्मक, यानी सकर्मक देखा जो कर्म सहित हो, अकर्मक मतलब जिस पर कर्म का प्रभाव न पड़े, तो कर्म का प्रभाव किस पर नहीं पड़ेगा, तो कर्म का प्रभाव न पड़े तो यानी कि जो सब वाक्य हो वो किस पर पड़े प्रभाव, तो कर्ता पर पड़ता है, केवल कर्ता पर पड़ता है। उस पर सकर्मक क्या हो रहा था, कर्म प्रभाव पड़ रहा था, लेकिन इसका प्रभाव किस पर पड़ना चाहिए, तो कर्ता पर पड़े, यानी कि जो क्रिया का प्रभाव है किस पर पड़ना चाहिए, तो कर्ता पर पड़ता है, वो अकर्मक होता है। और यहाँ पर क्या, किसे, किसको, इन सभी का प्रश्नों का उत्तर जब नहीं मिलता है तो ये अकर्मक होगा, यानी सकर्मक का बिल्कुल विपरीत। जैसे मोहन सोता है तो सोना किस पर प्रभाव किस पर पड़ रहा है, तो केवल मोहन पर पड़ रहा है, इसमें कोई कर्म नहीं दिखाया जा रहा है, तो इसमें केवल प्रभाव किस पर पड़ रहा है, तो कर्ता पर पड़ रहा है, यानी मोहन पर पड़ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, अकर्मक क्रिया। तो समझ गए, सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, कर्मक, द्विकर्मक, और दूसरा जो है कर्म के आधार पर अकर्मक। तो सकर्मक अकर्मक हो गया। आगे देखते हैं कि अब देखेंगे यौगिक क्रिया के भेद। यौगिक क्रिया, यौगिक क्रिया के भेद देखते हैं कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले प्रेरणार्थक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है, फिर अनुकरणात्मक क्रिया है, फिर नाम धातु, यानी कि इस तरह से जो है पांच क्रियाएं हैं। एक प्रेरणार्थक क्रिया, दूसरा संयुक्त क्रिया, तीसरा अनुकरणात्मक क्रिया, चौथा नाम धातु क्रिया। चार क्रियाएं। यौगिक क्रिया के कुल कितने भेद हैं, तो चार है, प्रेरणार्थक, संयुक्त, अनुकरणात्मक और नाम धातु। प्रश्न पूछा जाता है कि यौगिक क्रिया के भेद कितने हैं, तो चार है, नाम याद रखिएगा। आगे देखते हैं कि प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है। तो जहाँ कर्ता किसी कार्य, जो भी करता होता है कार्य दूसरे से करवाता है या कार्य करने की प्रेरणा देता है या बतलाता है, तो वहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है। जैसे उदाहरण में देखेंगे, मोहन जो है गोविंद की प्रेरणा से जागा। मोहन जो है किससे जागा, तो गोविंद की प्रेरणा। मोहन जो अपने आप से नहीं जाग रहा है, वो किसी की प्रेरणा से यानी किसी दूसरे से जाग रहा है, तो मोहन जो है गोविंद की प्रेरणा से जागा।
तो इसमें जो देख रहे हैं कि आप प्रत्यय लगाए, तो आप प्रत्यय किसमें लगाए, तो जो जागा शब्द लिखा है तो इसमें जागा में आ प्रत्यय लगाया, तो इसमें इसका जो विशेषताएं होती है प्रेरणार्थक क्रिया, तो इसमें आप प्रत्यय लगना आवश्यक है, यानी आप प्रत्यय लगाकर प्रेरणार्थक क्रियाएं बनाई जाती हैं। यानी मोहन जो है गोविंद की प्रेरणा से जागा, तो इसमें आप प्रत्यय लगाए तो ये क्या हो गया, प्रेरणार्थक क्रिया, यानी आप प्रत्यय का लगना आवश्यक है। वा प्रत्यय भी लगा करके भी प्रेरणार्थक क्रियाएं बनाई जाती है। वा प्रत्यय मतलब मोहन ने गोविंद को जगवाया, मोहन क्या करा, वो गोविंद को जगवाया, तो इसमें भी वा प्रत्यय लगाया, जगवाया, जगना में वा प्रत्यय लगाया, तो ये भी क्या है, आ और वा प्रत्यय लगा करके प्रेरणार्थक क्रियाएं बनाई जाती है। अब संयुक्त क्रिया देखते हैं। संयुक्त क्रिया क्या होती है कि जब शब्द दो या दो से अधिक धातुओं के योग से बनता है तो वही क्या होता है, संयुक्त क्रिया। यानी कि जब दो या दो से अधिक भिन्न अर्थ रखते हैं और जब क्रियाओं का मेल होने, क्रियाएं मिलने लगती हैं, जब दो या दो से अधिक भिन्न अलग अलग अर्थ रखें, भिन्न मतलब अलग अलग अर्थ रखने लगते हैं और लेकिन क्रियाओं का मेल यानी मिल, बिल्कुल मिलते रहे, तो वही क्या होता है, संयुक्त क्रिया। जैसे उदाहरण में देखेंगे, उदाहरण जैसे बोलते हैं कि आ, कि राधा स्कूल गई, राधा स्कूल गई, या फिर उदाहरण बोल सकते हैं कि बारात आ गई उसका स्वागत करो। तो इस तरह से संयुक्त क्रिया है, यानी आना और स्वागत करना, इसमें दो क्रियाएं दिखाई दे रही। तो संयुक्त क्रिया यही होती है जब दो या दो से अधिक क्रियाएं एक साथ होने लगती हैं तो वहीं पर संयुक्त क्रिया होती है। आगे देखते हैं कि आ, आ, इसके अंदर की संयुक्त क्रिया में जो होता है कि प्रथम क्रिया बिल्कुल क्या होती है, प्रधान होती है, और जो दूसरी क्रिया होती है वो प्रथम की विशेषता होती है। प्रथम क्रिया बिल्कुल प्रधान होती है और दूसरी क्रिया जो होती है उसकी प्रथम की विशेषता को बतलाती है। तो इस तरह से संयुक्त क्रिया होगी। उदाहरण में भी पता है कि, कि जैसे कि बारात आ गई है उसका स्वागत करो, अब आ गई है ये भी क्रिया है और स्वागत करना भी, इसमें भी दो क्रियाएं, यानी इस वाक्य में जो है बारात आ गई इसका स्वागत करो, तो इसमें जो मुख्य क्रिया है वो क्या है, तो आ गई इसका मुख्य क्रिया, और स्वागत करो क्या है, ये इसकी दूसरी क्रिया है जो कि किस पर निर्भर है, तो पहली क्रिया पर निर्भर है। यानी जो बारात आ गई ये इसका पहली क्रिया और इस पर बिल्कुल निर्भर है, यानी दूसरी क्रिया किस पर निर्भर हो, तो पहली क्रिया पर निर्भर हो। यानी जब दो या दो से अधिक धातुओं के योग से बनती है तो वह क्या होता है, संयुक्त क्रिया। जैसे उदाहरण एक और ले सकते हैं कि संयुक्त क्रिया में कि रस्सी जल गई, अब जलना और गई, ये इसमें भी दो क्रियाएं दिख रही हैं कि रस्सी जल भी गई है और जल जलना भी और गई, यानी दो क्रियाएं इसमें इस तरह से धातु बन के दिखाई जा रही है। तो रस्सी जल गई, राधा पढ़ रही है, पढ़ भी रही है और पढ़ना भी और रही भी, इसमें भी इस तरह से दो मूल धातुएं बनी हैं। तो जब दो धातुएं जब दो धातु या एक से अधिक धातुएं जब बनती हैं तो क्या होता है, मूल धातु होता है, यानी मूल धातुओं के योग से संयुक्त क्रिया बनती है। अब आगे देखते हैं कि अनुकरणात्मक क्रियाएँ क्या होती है। तो जब शब्द जब शब्दों में कल्पित ध्वनि या फिर वास्तविक ध्वनि के अनुकरण से बने हो, अनुकरणात्मक क्रिया कि जब शब्द क्या हो, कल्पित ध्वनि से बने हो और वास्तविक ध्वनि के अनुकरणात्मक के योग से बने हो, तो वही क्या होती है, अनुकरणात्मक क्रियाएं होती है। अनुकरणात्मक क्रियाएं देखते हैं कि जैसे खटखट, यानी खटखट क्या है, ये अनुकरणात्मक क्रिया है। देखिए इसका जब बनाएंगे तो खटखटाना, ये क्या हो गया, अनुकरणात्मक, यानी बार बार एक ही चीज़ जब शब्द प्रयोग होने लगते हैं, अनुकरण करने लगते हैं, तो वही क्या हो जाता है, अनुकरणात्मक। जैसे खटखट का खटखटाना, खटखटाना, भन भन, तो भन भन का क्या हो जाएगा, अनुकरणात्मक क्रिया, तो भन भनाना, सन सन का सन सनाना, यानी अनुकरण करे किसी चीज़ शब्द का वो अनुकरण करने लगे पीछे पीछे, तो वही क्या होता है, अनुकरणात्मक क्रिया। अब आगे देखते हैं कि नाम धातु क्रिया। नाम धातु क्रिया क्या होता है कि जब संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण, ये तीन, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण शब्द जो होता है उसकी धातु की तरफ प्रयोग होने लगते हैं तो नाम धातु, यानी संज्ञा से हो, सर्वनाम से हो, विशेषण, इन चीज़ों को ध्यान में रख करके नाम धातु क्रियाएँ बनाती है, बनाई जाती है। जैसे संज्ञा में ले कि हाथ, हाथ क्या हो गया, एक संज्ञा है, ठीक है। अब संज्ञा का हाथ एक संज्ञा, अब इसका हम नाम धा, नाम धातु क्रिया करेंगे तो हाथ का क्या हो जाएगा, हथियाना, तो यही क्या हो गया, नाम धातु हो गया। अब सर्वनाम का जैसे देखते हैं कि अपना, सर्वनाम क्या है, अपना। अब इसका हम नाम धातु देखेंगे अपना का, तो क्या हो जाएगा, अपनाना। क्या हो जाएगा, अपनाना। अपना सर्वनाम है और इसका नाम धातु देखेंगे तो अपनाना। सूखा एक विशेषण है, सूखा क्या है, विशेषण। अगर सूखा का विशेषण देखेंगे तो क्या हो जाएगा, सुखाना, ठीक। नाम धातु क्या हो जाएगा इसका, सुखाना। तो यही इसकी अनुकरणात्मक क्रियाएं होती है। जैसे हाथ का हथियाना, बात का बतियाना, झूठ, झूठ क्या है, संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है, तो झूठ का नाम धातु क्रिया होगा झूठलाना। गरम है तो गरम भी एक भाववाचक संज्ञा है, तो गरम का क्या हो जाएगा, गरमाना। तो इस तरह से जो नाम धातु क्रिया होती है वह संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण के मिलने से बनता है। अनुकरणात्मक क्रिया जब शब्द कल्पित हो और वास्तविक ध्वनियों का अनुकरण करने लगते हैं तो वही अनुकरणात्मक क्रिया, जैसे खटखट खटाना, खटखटाना, भन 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 बनाना, सन सन सनसनाना, तो ये अनुकरणात्मक। संयुक्त क्रिया जब शब्द दो या दो से अधिक धातु के योग से बन, बनने लगे तो वही संयुक्त क्रिया हो जाती है। और इसमें दो क्रियाएं दिख, दिखाई देती है, एक प्रथम क्रिया होती है, एक दूसरी क्रिया होती है। प्रथम क्रिया बिल्कुल प्रधान होती है और दूसरी क्रिया वो आश्रित रहती है किस पर, तो प्रथम क्रिया पर। तो तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अब इसके आगे का जो भाग होगा उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।